कि अब लोग कमेंट करके जरूर बताएगा अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यूव है और आपने अभी तक अगर निहास करेटिविटी को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज प्लीज आपसे मेरे रिपकेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिक के चैनल मेलें तो एक लिए तो कर दिया और आथे अधिन नोगतिकोशन के बिलें करें तो यँ कि आपको पताहिए कि अभी हम लोग इटली वं अन देस के लिए उसके लिए अपनी से सभिंग पैकिंग कि क्योंकि हम लोग बहुत जाद बैग करी नहीं कर सकते और क्योंकि सौरा वकेले ही हैं केरी करने के लिए तो एक इनसान कितना जादा बैग उठाएगा तो इसी लिए मैंने स्पेस सेविंग पैकिंग की है तो मैं भी आपके सार शेयर करूंगी मेरी बिफोर और अफटर दोनों लुक तो आप देख लिजेगा कितना फर्क पड़ा है और स्पेस सेविंग पैकिंग के लिए मैंने यूज किये है ये जिपलो बैग और इनको हम वेक्यूम बैल भी बोलते हैं ये मैंने ओनलाइन ओर किये हैं अमिजोन से तो मुझे बहुत जादा बैनेफिट हुआ है और मैं आपको बता दूं कि ये स्पॉंसर्ड वीडियो न वाले बैग और मैंने ओर्डर की इसमें एर्फारसाइज के जाए स्पमोल मीडियों रार्ज और 2017 तो मैंने तो अपनी हम टीनों के कप्ड़ मीडियों साइज बैग में रखे हैं और उसमें 10 डेस के कपड़ अच्छी से आए तो मैं यह अपके साथ शीयर करते ह्यू हुँ स यह पैकिंग तब की है, जब मैंने विदाउट जिपलोग बैग पैकिंग किया था, फर उसके बाद ही मैंने जपलोग बैग बैग और अपनी पैकिंग की, तो इसमें अभी सौरव और अनवित के ही कपड़े पैक हैं और मेरे कपड़े बचे हुए हैं, जो मुझे इसके यह मैंने मीडियम साइज का जिपलोग बैग लिया है और मीडियम साइज में हमारे सब के कपड़े फिट हो गए हैं मेरे अलग मीडियम साइज में और अनवित और सौरव के अलग मीडियम साइज बैग में मैं भी आपको वन बाई वन इस जिपलोग बैग में कपड़े रखके दिखाऊंगी तो इस वाले बैग में स्वारव के 9 डेज के कपड़े फिट हो गए हैं जो स्वारव अपने टीशट और शोट्स लेके जा रहे हैं तो इस वाले बैग में स्वारव के 5 डोटम्स और 9 टीशट्स हैं तो जिसमें 4 शोट्स हैं और एक ट्राउजर है तो पैक होने के बाद इस बैग का लुक अभी ऐसा है तो अभी हमें इस बैग को लोग करना है तो इन बैग के साथ ऐसे ये एक लोग करने के लिए आया है तो मैं अभी जिपलोग बैग को लोग कर रही हूँ कि यह वाला जो इस पेस दिया है यह एर को भाहर निकालने के लिए है और इन बेक के साथ यह वाला पंप आया है जिससे हम इस वाले बैक की एर भाहर निकालेंगे तो इसी से ह हमारा का स्पेस सेव होगा तो मैं अभी वही कर रहे हूं एयर को बाहर निकाल रहे हूं एर बाहर निकालने के बाद आप देख सकते हैं कि वाला बैक कितना श्रिंक हो गया है और इसी से हमारा स्पेस सेव होगा पंप करने के बाद हमें लिड़ को बंद करना है और सेम ऐसे ही मैंने अन्वित के और अपने कपड़े पैक किये हैं और अन्वित के तो इसमें काफी जादा कपड़े आ गए हैं क्योंकि बच्चे के कपड़े तो छोटे ही होता है तो अन्वित के मैंने 10 days के लवा थोड़ा extra pair भी रखे हैं क्योंकि एक दिन में 2 के हिसाब से रखे हैं मैंने तो अभी वही अन्वित का थोड़ा मुझे air कम लगड़ा था वही फिल कर रही हूँ तो अन्वित के कपड़ों के अलावा इसमें अन्वित के डाइपर भी काफी आ गए हैं तो ऐसे मुझे काफी इस पेस लगा लेकिन इसमें आपको अपने साथ यह जो लोग करने के लिए दिया है और यह पंप रखना है तो यह ही इंपोर्टेंट है तो इस वाले स्मॉल जिपलोग बैग में मैंने मेडिसन्स रखी है हमारी और अन्वित की बेसिक मेडिसन्स जो भी जुरत लग सकती है और अन्वित की वाइटेमिन्स हैं तो बेसिक मेडिसन्स में लाइक फीवर, पेट दर्द और सरदर्द ऐसी रखा है तो मैं भी आपको दिखाती हूं कि मैंने टोलेटरी बैग में क्या-क्या रखा है तो यह अन्वित का टोलेटरी बैग है इसमें मैंने नैपी पाउडर रखा है अन्वित का शावर जैल रखा है और इसमें भी अन्वित की मेडिकेटिड जो क्रीम है बोडी लोशन वो आए मैं निवाया घाल चुम्हाण करता है कर दोफाँ एक बंड़ाई ड्राइ शेंपू रखाऊ है यह तोलेटरी बैग है इसमें मैंने हमारे तूथब्रश और तूथपेस रख दिया है तूथब्रश को मैंने फॉल्पेपर से रयक कर दिया है इसमें सर्भ का दियो है शेविंग जेल है अफटार शेव है और इसमें मैंने सधैंड मैंने रख दिया है उसको मैंने अपनी मेक-किट दिखाती हों तो ऐसे मैंने मेक-ब कीट को ओर्गनईज किया है इसमें मैंने पेस के लिए संसेफ रखहे है और ऐसे मेंने श्मॉल जिप लो पॉछिस जिसमें मैंने अपनी एरिंग्स रखे हैं, नेक पीसीज रखे हैं, जिनका मुझे ज़ुरत लगेगा, हेर अक्सेसरीज रखी हैं, और ये कुछ, मैंने कॉटन बोल्स रखी हैं, और रेजर रखा है, इसका भी बहुत ज़ुरत लग जाता है, अन्डराम्स के लिए, और मेरी मेकप कित हैं, तो जितना भी मुझे जुरत लगेगा थोड़बो तो मैंने इसमें पैक कर लिया है, और एक ऐसे बड़ी कित पे मैं रखोंगी तो एकदम मेरा और अर्गनाइजर एगा, और ट्रांस्पारेंट बैग्स हैं, तो मुझे ढूंदना भी नहीं पड़ेग सब इजली मुझे मिल जाएगा, तो इसमें आप देख सकते हैं, अभी भी काफी स्पेस है साइड में, अगर कुछ रखना है तो, यह वाले जिप लोग बैंग में मैंने अपने अंडर गामेंट्स रखे हैं, और इसमें जो एकसेसेर था, वो मैंने बहार निकाल दिया है, और यह वाला जो जो जिप लोग बैग है, इसमें मैंने अपनी कैमीज रखी है, एक शेप वियर रखा है, और कुछ सैनिटरी पैड रखे हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं, काफी अच्छे से और्गनाईज हो गया है, तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ, वन बाइवन यह पोली बैक के अंदर मैंने एक फुट वियर पैक किया है, तो वही रख रही हो तो आप देख सकते हैं, कि कितना जादा स्पेस सेव हो गया है, इसमें अभी हमें अपने बाथरूम स्लीपर्स रखने हैं, और अगर आप और भी समान रखना चाहें, तो काफी रख सकते हैं, और आपने बिफॉर इसका लुक भी देखा था, और मैंने यहां पे कुछ एक् अपने लुक हमारे बैका, इसमें हम तिनो के 10 देख के कपडे और हमारी जो भी एक्सेसरीजें, टोलेटरीज और अधर थिंग्स वो हैं, तो आप देख सकते हैं, इसे कितना जादा स्पेस सेव हो गया है, तो अप्रेंड्स, आप मेरी पैकिंग से देख तो चुके ही लेकिं मैंने जब बैक्स का यूज किया, तो उससे मुझे बहुत ज़दा है तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आए हो, तो प्लीज इसको लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, तो आप से मेरा रिक्वेस्ट है कि प्लीज प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बैल को हिट करना बिलकुल ना भूले, और आप मुझे फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स, जल्दी ही मिलते हैं कि न्यू वीडियो के साथ, अब ते क